हेलो एब्रिवान आज मेरा मेरे हस्मेन का मूड हो रहा था मतलब पिज्जा खाने का तो हम लोग आए में ते शिकागो पिज्जा और घरन जीन का रोट साइड होता है ना उन्हें वाइस वर करने बड़ा दिक्कत होता है तो चलिए अंदर चल के देखते हैं यहां का व्यू अच्छी है और यह जो आप पेड़ देख रहे हैं यह बिल्कुल है मतलब मैंने जब इससे टच किया ना तब मुझे एहसास हुआ कि मुझे लगए यह एटिफिशल है लेकिन नहीं यह बिल्कुल है इसके मतलब वह चाल कहले मतलब वह उसकी लगडियां जहें वह खड़ अच्छी लाइन लगव देखने का मतलब किया था जब हम लोगों खाना ही पिज़ा था और यह लिजिए आ गया हमारा और मतलब किसको किसको पिज़ा पसंदे कमेंट डाउन जरूर करना मुझे तो बहुत पसंद और यह एक्स्ट्रा ही चीज़ी पिज़ा था पनीर पिज तो चले इसे डेकोरेट कर लेते हैं मतलब इस पर मसाले वसाले डाल रहे थे मेरे हस्बेन खाने के लिए मतलब रेडी कर रहे थे और यह देखे कितना चीजी है मतलब इतना ज्यादा चीज इसमें एक्स्ट्रा ही डाल दिया था इन लोगोंने मतलब मुझे बहुत मजा आया और यह व्लोग तो बहुत पहले ही चले जाना चाहिए था लेकिन जब लोग गय थे ना तो ठंड बहुत ज्यादा थी और मैं भूली गई थी कि यह वीडियो भी डाल ली है मुझे तो आई होप आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई होगी यह देखे कितना गरम था और चीज कितना ज्यादा था हम लोगों ने चीज जितना भी एक्स्ट्रा था वो हम लोवने निकाल दिया और किसको किस पासंद और करना इसके बाद जब हम लोग निकलें तो हम लोगों का मन हो रहा था मतलब मेरे हस्बेंट का नहीं मेरा मन हो रहा था चौकोलावा खाने का और हम लोग पहुंच के मतलब केक की दुकान पर अपना चौकोलावा मतलब देखने के लिए कि यहां मिल रहा है या नहीं और यह हलमेट पहन के मुझे पीके वाली मूवी की याद आ जाती है और यहां पहुंचने के बहुत बात जो है बहुत सारी केक की वराइटी थी हम लोगों ने देखी बट हमे को चौकोलावा कैसे लगता है यह भी बताना आई होप आप लोग पसंद आया होगा फालो फामोड बाब बाई